डिस्टेंस टाइम ग्राफ जो है हमने देख लिया था। अब हम बात करेंगे velocity time graph की। अगर velocity time graph की सबसे पहले बात करते हैं तो आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे हम सबसे पहले क्या देखेंगे, वेलोसिटी और टाइम। और वेलोसिटी अगर हम डिफाइन करते हैं तो वेलोसिटी क्या होगा? वेलोसिटी में हमने देखा था कि वेलोसिटी क्या होता है कि स्पीड जब टाइम के साथ वेरी करता है तो वो क्या बन जाता है, वो स्पीड वो बन जाता है क्या, तो वेलोसिटी। अब यहाँ पे सबसे पहले देखने वाली बात यह है कि अगर जहाँ पे हम सबसे पहले वेलोसिटी और टाइम की बात कर रहे हैं, velocity time graph की बात, तो हमने देखा था जब हम डिस्टेंस टाइम ग्राफ देख रहे थे तो डिस्टेंस टाइम ग्राफ से क्या आ रहा था, स्पीड आ रहा था। और स्पीड के साथ अगर हम डिस्टेंस की जगह, जहाँ पे हम डिस्टेंस रख रहे थे कहाँ पे, वाई वाले एक्सिस पे, ये जो वाई वाला एक्सिस था यहाँ पे हम क्या रख रहे थे, यहाँ पे रख रहे थे डिस्ट-, यहाँ पे डिस्टेंस रख रहे थे तो स्पीड आ रहा था, डिस्प्लेसमेंट रख रहे थे तो क्या आ रहा था, तब आ रहा था वेलोसिटी। यानी कि हमने दोनों रख के देख लिया था उसी ग्राफ पे। अब यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, जहाँ पे टाइम है एक्स एक्सिस पे वो टाइम वहीं पे रहेगा, जहाँ पे डिस्टेंस रख रहे थे वहाँ पे हम लोग क्या रखेंगे, अब रखेंगे वेलोसिटी। अब हम सबसे पहले अगर वेलोसिटी की बात करते हैं तो अगर वेलोसिटी जो है कांस्टेंट रूप से चल रहा है, कांस्टेंट रूप से यानी कि अगर आप ड्राइव कर रहे हो, मान लो कि आप ड्राइविंग सीट पे बैठे हो, रोड बिल्कुल स्ट्रेट है, आप चाहते हो कि सेम स्पीड से गाड़ी चलते रहे, तो आप क्या करोगे, सेम टाइम इंटरवल में आप सेम स्पीड जो है वो ट्रेवल करोगे। यानी कि एक्सीलेटर पे जितना पाँव जो है वो आपका उतना ही दबा के रखोगे, ना ही आगे बढ़ाओगे ना ही कम करोगे, सेम स्पीड से। मान लो आप 60 के स्पीड से चल रहे हो तो आप 60 के स्पीड से आराम आराम से जा रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है, सेम स्पीड से, यानी कि सेम टाइम इंटरवल में आपका स्पीड चेंज नहीं हो रहा है। वही चीज़ें यहाँ पे हो रहा है इस वाले पहले ग्राफ में जो कि आपको दिया गया है। अब इस पहले ग्राफ में क्या कह रहा है कि जब भी जो स्पीड होता है यानी कि जो वेलोसिटी होता है वो कांस्टेंट रहेगा, तो क्या होगा, उस टाइम इंटरवल में जो है वो बिल्कुल कांस्टेंट चलते रहेगा। यानी कि देखो यहाँ से शुरुआत से लेके जीरो टाइम से लेके लास्ट टाइम तक जो है वो सेम स्पीड से चल रहा है। अब जब सेम स्पीड से चल रहा है तो यहाँ पे क्या होगा कि देखो एक तो एक्सेलरेशन जो है वो चेंज नहीं होगा बिल्कुल, और एक्सेलरेशन होता क्या है, change in velocity with time interval. अब किसी भी टाइम इंटरवल में जब वेलोसिटी चेंज होता है तो वो एक्सेलरेशन हो जाता है। अब जब वेलोसिटी चेंज ही नहीं होगा तो एक्सेलरेशन जीरो होगा, यानी कि एक्सेलरेशन पे जो आप फिर पाँव दबाए हुए हो जितना है उतना ही है, लेकिन आगे नहीं बढ़ रहा है। तो वैसे ग्राफ में जो ये वाला ग्राफ है, जब भी हम यहाँ पे देखेंगे तो क्या देखने को मिलेगा कि यहाँ पे देखो एक तरफ क्या है, वेलोसिटी है, और दूसरी तरफ क्या है, टाइम है। तो वेलोसिटी और टाइम यानी कि जिस स्पीड से वेलोसिटी चल रहा है उसी स्पीड से अगर टाइम को मल्टीप्लाई कर दोगे तो क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा डिस्प्लेसमेंट, यानी कि कितना डिस्प्लेसमेंट हो रहा है ये ग्राफ जो है वो यहाँ से बता देगा। अब वो कैसे, सबसे पहले जो है यहाँ पे देखने वाला बात क्या है कि जो डिस्प्लेसमेंट होता है वो क्या होता है कि डिस्प्लेसमेंट जो अगर सबसे पहले हम वेलोसिटी देखते हैं कि वेलोसिटी देखते हैं तो वेलोसिटी क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम। अब यहाँ पे इस ग्राफ में आपको वेलोसिटी जो है वो दिया हुआ है, वेलोसिटी दिया हुआ है, टाइम जो है वो दिया हुआ है, यानी कि इस ग्राफ पे ये वाला जो पोर्शन है वो वेलोसिटी का है, ये वाला जो है वो टाइम का है, यानी कि जो वाई एक्सिस है ये वेलोसिटी को बता रहा है और जो एक्स एक्सिस है ये टाइम को बता रहा है। तो अब यहाँ पे अगर ये दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, डिस्प्लेसमेंट मिल जाएगा। यानी कि इस ग्राफ से हमें क्या मिलने वाला है, उसका डिस्प्लेसमेंट मिलने वाला है। यानी कि जब भी हम क्या करेंगे कि जो ये वेलोसिटी है उसको टाइम इंटरवल से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये मिल जाएगा हमें यहाँ पे इसकी डिस्प्लेसमेंट। और डिस्प्लेसमेंट का क्या मिलेगा, तो वो मिलेगा मैग्नीट्यूड, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट में क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट जो है एक वेक्टर क्वांटिटी है और वेक्टर क्वांटिटी में दो चीज़ें होता है, क्या क्या, तो एक जो है मैग्नीट्यूड होगा और साथ में डायरेक्शन होगा। अब डायरेक्शन यहाँ पे हम क्यों नहीं ले रहे हैं कि गाड़ी स्ट्रेट लाइन चल रहा है, यूनिफॉर्म में चल रहा है, तो अब एक स्ट्रेट लाइन पे चल रहा है। अब जब स्ट्रेट लाइन पे चल रहा है, यूनिफॉर्मली चल रहा है, इसका मतलब यहाँ पे क्या है, जो उसका एक्सेलरेशन है वो चेंज नहीं हो रहा है, वेलोसिटी कांस्टेंट है। तो यहाँ पे क्या होगा कि डायरेक्शन की हमें ज़रूरत नहीं है, डायरेक्शन जो है वो सीधी रेखा में चलते जा रहा है। अब जब सीधी रेखा में चल रहा है तो डायरेक्शन हमें पता चल गया, एक ही दिशा में, जिस दिशा में चल रहा है, नॉर्थ में चल रहा है तो नॉर्थ में चल रहा है, ईस्ट में चल रहा है तो ईस्ट में चल रहा है, वेस्ट में चल रहा है तो वेस्ट में चल रहा है, सीधी दिशा में चल रहा है स्ट्रेट लाइन में, और उसका टाइम इंटरवल में जो है वेलोसिटी चेंज नहीं हो रहा है। तो अगर जब भी हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या देगा, ये देगा हमें डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड। अब ये जो एरिया है, जो ये ग्राफ जो है यहाँ पे इनक्लोज कर रहा है, अगर हम इस एरिया की, यानी कि यहाँ पे जो एरिया है देखोगे आप ए बी सी डी, ये जो एरिया बन रहा है, ये एरिया क्या है, एक रेक्टेंगल शेप का जो है वो एरिया बन रहा है। और रेक्टेंगल शेप का जब हम एरिया निकालेंगे तो ये इस ऑब्जेक्ट के द्वारा जितना डिस्टेंस तय किया गया है उस डिस्टेंस को जो है यहाँ पे बताएगा। और वो कैसे, अब इसको निकालने के लिए हमने देखा कि जीरो से जीरो टाइम पे जो ऑब्जेक्ट था वो 40, जो है वो 40 यहाँ पे किलोमीटर पर आवर है के स्पीड से चल रहा था। अब वो सेम स्पीड जब टी वन टाइम पे पहुंचा तो भी उतना ही स्पीड है उसका वेलोसिटी, और जब, अ, टी टू टाइम पे पहुंचा तो भी जो है उतना ही स्पीड है। अब हम क्या करते हैं कि ये जो ग्राफ देखोगे तो क्या है कि ये वाला जो है ए से बी जो है ये चलते जा रहा है। हमने यहाँ पे टी वन टाइम पे जो है वो इसके वेलोसिटी से नीचे जो है परपेंडिकुलर खींचा एक्स एक्सिस पे, और सेम जो टी टू टाइम है, टी टू टाइम पे भी क्या किया हमने, यहाँ पे बी पॉइंट आया, वहाँ से जो है परपेंडिकुलर खुला खींचा एक्स एक्सिस पे। अब जब हम परपेंडिकुलर खींचते हैं तो यहाँ पे हमने जो ये है टी वन टाइमिंग और ये जो है टी टू है, यानी कि टाइमिंग का जो डिफरेंस है वो क्या हो जाएगा। अगर हम टाइम इंटरवल की बात करते हैं तो टाइम इंटरवल क्या हो जाएगा, अगर मान लो टाइम इंटरवल जो है मैं यहाँ पे टाइम टी देता हूँ तो टाइम इंटरवल क्या हो जाएगा, T two minus T one. यहाँ पे जो है हमें टाइम इंटरवल देखने को मिल गया। अब ये टाइम इंटरवल जो है वो कितना है, तो ये जो है वो ए बी को रिप्रेजेंट कर रहा है, कितना, तो ए बी को जो है वो रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पे, यानी कि टाइम इंटरवल कितना है, T one minus T two minus T one, और वो कितना है, ए बी के बराबर है। और ये एरिया अगर हम निकालते हैं, ये वाला एरिया जो है, अगर हम इस एरिया को निकालते हैं पूरा, तो ये एरिया क्या देगा, तो ये एरिया देगा, यहाँ पे अगर हम इसे टाइम से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या देगा, ये देगा डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड या फिर डिस्टेंस जो है वो देगा। अब ये जो है रेक्टेंगल है, तो अगर हम डिस्टेंस निकालते हैं कि वो ऑब्जेक्ट कितना डिस्टेंस जो है वो तय किया, यानी कि अगर हम डिस्टेंस निकालेंगे यहाँ पे तो क्या होगा, एरिया ऑफ ए रेक्टेंगल जो है वो हो जाएगा, यानी कि कौन सा एरिया ऑफ रेक्टेंगल कौन सा, यहाँ पे ए बी सी डी जो है ये रेक्टेंगल का एरिया जो है यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जो कि इसका डिस्टेंस होगा। और वो कितना होगा, अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो इस रेक्टेंगल का जो एरिया होगा क्या होगा, हाइट इंटू ब्रेथ। यहाँ पे तो ये क्या है इसका देख रहे हो यहाँ पे ये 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 जो है यहाँ पे ए सी है, तो ए सी इंटू क्या हो जाएगा ये वाला ए बी, या फिर यहाँ से करो तो सी डी, तो ए बी हो गया। तो अब ए सी जो है यहाँ पे देख लेंगे कितना है, ये वाला डिफरेंस फोर्टी तक है, और उसके अलावा ए बी जो है ये क्या है, ये T one minus T two minus T one है, यानी कि ये जो है यहाँ पे इसका डिस्टेंस जो है वो देखने को मिल जाएगा। अगर डिस्टेंस को हम लोग एस या डी से डिनोट करते हैं तो, तो यहाँ पे क्या मिल गया, इसका डिस्टेंस जो है वो हमें देखने को मिल गया। इस तरह से जब भी ग्राफ दिया रहेगा velocity time graph का, तो अगर हम उसका डिस्टेंस निकालना रहेगा तो क्या करेंगे, उस जो इनक्लोज एरिया है उसके जो हम डिस्टेंस को यहाँ पे ऐसे मेजर कर लेंगे एरिया निकाल के। अब अभी तक हम क्या देख रहे थे, अभी तक देख रहे थे कि अगर यूनिफॉर्म वेलोसिटी हो तो क्या हो रहा था, अब नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी हो तो क्या होगा। अब नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी में बहुत टाइप का हो सकता है, जहाँ पे एक एक्सेलरेशन चेंज हो रहा है, एक नहीं भी चेंज हो रहा है। अब एक्सेलरेशन बार बार जो है वो मैं क्यों कह रहा हूँ, कैसे चेंज हो रहा है, क्योंकि अगर नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी होगा और टाइम के साथ से मान लो कि जो एक्सेलरेशन है, जैसे आप भी एक एग्जाम्पल लेते हैं जो कि आपके बुक में दिया हुआ है, मान लो आप गाड़ी सीख रहे हो और गाड़ी सीख रहे हो तो जीरो स्पीड से आपके क्या किया गया कि जब भी जीरो वेलोसिटी से आपको जो है वो गाड़ी दे दिया गया, टी वन टाइम पे आपसे बोला गया कि धीरे धीरे जो है वो स्पीड बढ़ाओ, धीरे धीरे आप स्पीड बढ़ाते हो, फिर टी टू टाइम पे आप फिर से थोड़ा सा स्पीड बढ़ाते हो, टी फोर टाइम पे आप फिर से थोड़ा सा स्पीड बढ़ाते हो, और फिर अचानक से सामने से कोई गाड़ी आते हुए देखते हो तो आप क्या करते हो, ब्रेक लगाते हो, स्पीड जो है वो थोड़ा स्लो हो जाता है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि इस कंसेप्ट में आपको क्या देखने को मिला, सबसे पहले कि आप जीरो वेलोसिटी से स्टार्ट कर रहे हो चलना, यानी कि इनिशियल वेलोसिटी कितना है आपका, तो वो है जीरो, क्योंकि जीरो से जो है वो आपको दिया गया। टी वन टाइम पे आपका वेलोसिटी कुछ और था, जीरो से कुछ और था, प्लस में हो गया था। टी टू टाइम पे थोड़ा सा और बढ़ गया था, वेलोसिटी थोड़ा सा और ज़्यादा हो गया था। टी थ्री टाइम पे थोड़ा सा और बढ़ गया था, वहाँ पे वेलोसिटी क्या हो गया था, थोड़ा सा और ज़्यादा हो गया था। टी फोर टाइम पे क्या हुआ था कि सामने से गाड़ी कोई आ रहा था तो आपने क्या किया था, ब्रेक लगा लिया था। अब जब ब्रेक लगा लिया था तो क्या हो गया था वहाँ पे, वहाँ पे जो है स्पीड स्लो हो रहा था। यानी कि चारों सिचुएशन में देखोगे जीरो से लेके टी थ्री तक स्पीड जो है वेलोसिटी जो है वो बढ़ा, टी फोर पे जो है वो कम हुआ। तब यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये नॉन यूनिफॉर्म मोशन की तरह जो है वो डिनोट करता है। कैसे कि यूनिफॉर्म में क्या हो रहा था कि सेम वेलोसिटी से चल रहा था, नॉन यूनिफॉर्म में क्या हो रहा है, कभी घट रहा है कभी बढ़ रहा है, यानी कि कभी घट सकता है कभी बढ़ सकता है फिर आगे बढ़ सकता है। मान लो कि उस गाड़ी के पास करने के बाद फिर आप स्पीड बढ़ा देते हो तो क्या हुआ टी फोर, टी फाइव में क्या हुआ कि आपने फिर से स्पीड जो है वो बढ़ा दिया। तो ये जो है नॉन यूनिफॉर्म मोशन है जहाँ पे वेलोसिटी चेंज हो रहा है। अब जब वेलोसिटी चेंज होगा टाइम के साथ तो एक्सेलरेशन जो है वो आना ही है, क्योंकि एक्सेलरेशन होता क्या है, change in velocity with time interval, यानी कि एनी टाइम इंटरवल में जो वेलोसिटी चेंज होगा वही क्या है, एक्सेलरेशन होगा। अब आपके बुक में जो है एक चीज़ दिया गया है कि एक टेबल है, टेबल 8.3, जहाँ पे आप देखोगे कि वेलोसिटी ऑफ कार जो है वो दे रहा है कि एक regular instant interval of time में यहाँ पे दिया है एक मीटर पर सेकेंड में और एक जो है वो आवर पर सेकेंड में, यानी कि जीरो सेकेंड पे देखोगे सब कुछ जो है वो जीरो जीरो है। वो ग्राफ जो है मैंने यहाँ पे बनाया है। तो अब जीरो सेकेंड पे क्या है कि वेलोसिटी जो है वो जीरो है, ये जो है क्या है, ये है वेलोसिटी और इधर जो है वो है टाइम। अब वेलोसिटी जो है वो किसमें है, या तो मीटर पर सेकेंड में ले लो या फिर किलोमीटर पर आवर में जो है वो आप लेके चल सकते हो। अब यहाँ पे देखो क्या हो रहा है कि जीरो सेकेंड पे वेलोसिटी जीरो है, टाइम जीरो है। जैसे फाइव सेकेंड हो रहा है तो फाइव सेकेंड में अब मान लो ये मीटर में है वेलोसिटी, तो आप कहोगे कि फाइव सेकेंड में क्या है, यहाँ पे ये वाला जो पोर्शन है कहाँ पे दस मीटर, दस मीटर पे जो है वो चला गया, यानी कि एक्सेलरेशन यहाँ पे बढ़ा, क्योंकि देखो ये फाइनल वेलोसिटी अगर है तो ये इनिशियल है, चेंज हो रहा है, टाइम इंटरवल भी जो है यहाँ पे दिया गया है। इसी तरह जब वो अगले टाइम इंटरवल में जा रहा है, दस पे जा रहा है, तो उसकी जो टोटल आप देखोगे यहाँ पे जो डिस्टेंस है मीटर है वेलोसिटी क्या, वो कितना पहुँच गया, बीस मीटर पर सेकेंड पे पहुँच गया। यानी कि धीरे धीरे टाइम के साथ क्या हो रहा है, उसका वेलोसिटी चेंज हो रहा है और साथ में टाइम इंटरवल जो है वो बढ़ते जा रहा है। अब जब ऐसा होगा, रेगुलरली इंक्रीज कर रहा है, इसका मतलब क्या है, यहाँ पे ऐसे स्ट्रेट लाइन जो है वो देखने को मिलेगा। अब इस स्ट्रेट लाइन में क्या हो रहा है कि हर पॉइंट पे वेलोसिटी इंक्रीज कर रहा है टाइम के साथ। अब जब वेलोसिटी टाइम के साथ इंक्रीज कर रहा है, इसका मतलब क्या है, यहाँ पे एक्सेलरेशन जो है वो टाइम के साथ इंक्रीज करते जा रहा है, एक कांस्टेंट एक्सेलरेशन से जो है वो चल रहा है। अब देखोगे एक्सेलरेशन कैसे पता चलेगा, तो वो चलेगा कि एक रेगुलर टाइम इंटरवल ले लो कोई भी, जैसे यहाँ से जीरो से फाइव सेकेंड का ले लो, इस इंटरवल में देखोगे तो दस का जो है वेलोसिटी चेंज हुआ, तो अब 10 को यानी कि चेंज इन वेलोसिटी क्या करोगे, टेन बाई फाइव करोगे, टाइम इंटरवल फाइव है तो अब कितना आ जाएगा यहाँ पे, दो आ जाएगा। और इसी तरह जब अगला लोगे तो फाइव से टेन, ये भी पाँच सेकेंड का जो है वो इंटरवल बन रहा है, और वहाँ पे वेलोसिटी चेंज कितना हुआ, इनिशियल टेन हो गया और फाइनल जो है ट्वेंटी हो गया, यानी कि यहाँ पे क्या होगा ट्वेंटी माइनस टेन और टेन माइनस फाइव, ये भी क्या हो रहा है, टू हो रहा है, यानी कि एक कांस्टेंट एक्सेलरेशन से जो है ये चल रहा है। जब भी स्ट्रेट लाइन होगा तो क्या होगा, कांस्टेंट एक्सेलरेशन से जो है वो बढ़ रहा है आगे। अब यहाँ पे एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, जब भी ऐसा मोशन होगा जहाँ पे वेलोसिटी जो है वो डायरेक्टली इंक्रीज कर रहा है टाइम के साथ में, तो एक्सेलरेशन जो है वो कांस्टेंट होगा। यहाँ पे क्या हो रहा था, यहाँ पे जो है एक्सेलरेशन जीरो था, यहाँ पे कांस्टेंट है, यहाँ यहाँ पे कांस्टेंट है, यहाँ पे क्या था, जीरो था। तो ये में क्या है, इसमें एक एक्सेलरेशन तो है लेकिन कांस्टेंट एक्सेलरेशन पे जो है वो चल रहा है, हर इंटरवल के बाद जो है उतना ही हो रहा है, और जहाँ पे वेलोसिटी जो है वो चेंज हो रहा है टाइम इंटरवल के साथ में। अब यही वेलोसिटी ज़्यादा चेंज होता, टाइम इंटरवल, उसी टाइम इंटरवल में वेलोसिटी ज़्यादा चेंज होते रहता, इसका मतलब क्या है कि एक्सेलरेशन इंक्रीज कर रहा है, और इसी टाइम इंटरवल में अगर स्पीड कम होते रहता, यानी कि टाइम इंटरवल सेम रहता और स्पीड कम हो रहा है, इसका मतलब एक्सेलरेशन जो है वो हम डिक्रीज हो रहा है। जैसे ब्रेक लगाते हो तो क्या होता है, स्पीड ज़्यादा से कम आता है, यानी कि स्पीड चेंज हो रहा है तो वहाँ पे कम हो रहा है, डिग्रेड कर रहा है, यानी कि रिटार्डेशन जो है वो हो रहा है। जैसे ब्रेक लगाते हो तो क्या होता है, रिटार्डेशन होता है। जब एक्सेलरेशन पढ़ाया था तो बताया था कि जब ब्रेक लगाते हो तो क्या होता है, एक तरह से रिटार्डेशन जो है वो स्टार्ट होता है, एक्सेलरेशन निगेटिव होना शुरू हो जाता है, यानी कि वहाँ पे एक्सेलरेशन क्या होता है, गिरता है। अब इस ग्राफ में, अब इस ग्राफ में हम देखेंगे कि यहाँ पे अगर हमें एरिया निकालना हो, डिस्टेंस निकालना हो या फिर डिस्प्लेसमेंट निकालना हो, डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, मैग्नीट्यूड होगा। अब यहाँ पे अगर डिस्टेंस निकालना हो तो हम इस पूरे ग्राफ का एरिया निकालेंगे। अब इस पूरे ग्राफ में जो है सबसे पहले समझने वाली चीज़ क्या है तो वो देखो, यहाँ पे जो है ये ग्राफ चल रहा है, हमने मान लिया कि एक यहाँ पे ए जो है वो टी वन टाइम पे जो है वो आया, उसके बाद टी टू टाइम पे हमने क्या ले लिया, यहाँ पे बी ई ले लिया या डी ले लिया, यहाँ पे जो है वो डी इस वाले पे जो है वो देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा कि देखो जो टाइम इंटरवल है हम कहाँ पे कहाँ से काउंट कर रहे हैं, हम कर रहे हैं यहाँ पे T two minus T one, ये जो है एक टाइम इंटरवल का हम एरिया देख रहे हैं कि उतने देर में कितना डिस्टेंस जो है इसने कवर किया इस गाड़ी ने। तो अब सबसे पहले जब हम इसको यहाँ पे काउंट करेंगे तो अब हम देखेंगे कि जो यहाँ पे डिस्टेंस निकलेगा वो क्या निकलेगा कि यहाँ पे जो टोटल एरिया कवर हो रहा है वो कैसा है। पहला जो है वो यहाँ से लेके A B C D E और ये जो है पूरा इनक्लोज्ड एरिया है, यही क्या बताएगा, डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड बताएगा या फिर डिस्टेंस जो है वो देखने को मिलेगा। तब यहाँ पे जो डिस्टेंस होगा, यानी कि अगर मैं यहाँ पे डिस्टेंस निकालता हूँ तो यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा, टोटल जो एरिया होगा, जिस एरिया को हम लोग डिनोट कर रहे हैं वो क्या है, ए बी सी डी और ई। यानी कि इस एरिया को अगर हम यहाँ पे निकाल देंगे तो यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल जाएगा, टोटल जो है ये डिस्टेंस कितना कवर किया ये देखने को मिल जाएगा। अब ये एरिया निकलेगा कैसे, तो इस एरिया को जो हम लोग अलग अलग भागों में बांट देते हैं। सबसे पहले ये वाला जो है रेक्टेंगल का एरिया है, कौन सा, यानी कि रेक्टेंगल का area A B C D देखो, और प्लस में ये जो है क्या है, ये एक ट्रायंगल का एरिया है, यानी कि ट्रायंगल का एरिया कौन सा हो जाएगा, तो ट्रायंगल ए और डी और इसके बाद ई। अब इसका जो है वो आराम से निकल जाएगा, तो वो कैसे, तो अब यहाँ पे जो रेक्टेंगल है, रेक्टेंगल ए बी सी डी है, उसका कैसे हो जाएगा कि यहाँ पे डायरेक्टली लिख देंगे क्या, तो ये वाला जो डिफरेंस है कौन सा है, ए बी, ये कितना है यहाँ से जीरो से ट्वेंटी, ये देखने को मिल रहा है, ये जीरो है, ये ट्वेंटी है, यानी कि डायरेक्ट ए बी इंटू, अब यहाँ पे क्या लिख देंगे, ये जो है क्या है टाइम इंटरवल बी सी, और बी सी कितना है T one minus T two, तो यानी कि यहाँ पे हम लिख देंगे बी सी और फिर प्लस में रेक्टेंगल का एरिया कितना होता है, ट्रायंगल का एरिया कितना होता है, ये जो है ट्रायंगल है यानी कि वन बाई टू, और ट्रायंगल में क्या हो जाएगा, ये जो है बेस हो जाएगा कौन सा, ए डी, और ए डी जो है वो कितना है, बी सी के इक्वल है, और इसके अलावा one by two into B C into A D, तो ये भी जो है डी देखने को मिल जाएगा। डी कैसे, यहाँ से क्या है, ये फोर्टी है और ये ट्वेंटी है, इसका डिफरेंस जो है वो क्या हो जाएगा, यहाँ पे ये एरिया जो है इसका निकल जाएगा। तो यहाँ पे तो ये देखने को मिल गया कि ये जो है यहाँ पे डिस्टेंस जो है अगर ऐसा ग्राफ दिया रहे तो डिस्टेंस जो है वो देखने को मिल जाएगा, यानी कि वेलोसिटी अगर कांस्टेंट है तो भी देखने को मिल जा रहा है कैसे एरिया निकलेगा और उसका डिस्टेंस कैसे निकल जाएगा, ग्राफ अगर हमें दिया रहेगा तो। और साथ में ये भी देखने को मिलेगा कि अगर वेलोसिटी जो है वो कांस्टेंट रेट से बढ़ रहा है, यानी कि जीरो से वेलोसिटी शुरू हुआ और बढ़े जा रहा है बढ़े जा रहा है, तो वैसे में क्या होगा, वैसे में भी जो हम एरिया जो ग्राफ दिया रहेगा उसका निकाल लेंगे तो हमें डिस्टेंस निकल जाएगा, और डिस्टेंस जो होगा वो मैग्नीट्यूड ऑफ जो डिस्प्लेसमेंट होगा गाड़ी का वो भी क्या होगा, उसका मैग्नीट्यूड होगा। अब यहाँ पे कुछ ऐसे भी ग्राफ आ सकते हैं जो कि आपको थोड़ा सा कंफ्यूज करने वाला हो, और वो कैसे, वो जो है आपके बुक में आप देखोगे कि यहाँ पे जो है वो दिया गया है, और ये ग्राफ जो है जहाँ पे कुछ ग्राफ जो है ऐसा दिया गया है, जैसे, जैसे मैं जो है बता देता हूँ आपको कि सबसे पहले आप देखोगे तो आपको जो है ग्राफ देखने को मिलेगा कि अगर इस ग्राफ की हम बात करते हैं तो सबसे पहले देखो कि यहाँ पे जो एरिया है, यानी कि कुछ इस तरह से जो है वो ग्राफ दिया गया है, यानी कि यहाँ से जो है ऐसे डिग्रेड हो रहा है, यानी कि अब देखो ये टाइम इंटरवल है, इधर से जो है वो एक्स एक्सिस है और ये टाइम बता रहा है, और ये क्या बता रहा है, वेलोसिटी बता रहा है। मान लो ये जो है फोर्टी है और यहाँ पे जो है आपको थर्टी देने मिल रहा है, ये जो है ट्वेंटी और यहाँ पे जो है टेन है और ये जीरो है, और ये जो है टाइम इंटरवल मान लो वन है, टू है, थ्री, फोर और फाइव पे जो है आके जीरो हो जा रहा है। तब ऐसे ग्राफ में क्या कर रहा है कि ऐसे ग्राफ में आप देखोगे कि ये कोई भी एक गाड़ी है, वेलोसिटी है, एक मान लो कार है। अब इस कार को देखो, यहाँ पे क्या है कि ये कार जो है ये वाई एक्सिस पे क्या दिखा रहा है, वेलोसिटी दिखा रहा है, अब मान लो कि यहाँ पे जो क्या है मीटर पर सेकेंड है, अब मीटर पर सेकेंड में कोई गाड़ी जो है चलना स्टार्ट करता है, तो यहाँ पे देखो क्या हो रहेगा कि वो पहले 40 मीटर पर सेकेंड के जो है वो स्पीड से चल रहा था और अचानक से जो है कोई चीज़ उसके सामने आ गया, ब्रेक लगाया, ब्रेक लगाया तो क्या होगा, धीरे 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 उसका स्पीड जो है वो कम होते जा रहा है और पाँच सेकेंड जैसे ही हुआ उसका स्पीड जो है क्या है, ये मान लो टाइम है तो ये सेकेंड में है, तो पाँच सेकेंड जैसे ही हुआ उसके स्पीड जो है क्या हुआ, जीरो हो गया। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ पे देखोगे तो देखो वेलोसिटी पहले इनिशियल वेलोसिटी कुछ था, फाइनल वेलोसिटी जीरो हो गया। इसका मतलब कि यहाँ पे क्या लग रहा है, यहाँ पे लग रहा है रिटार्डेशन, यानी कि एक्सेलेरेशन जो है वो कम हो रहा है, माइनस में जा रहा है, और एक्सेलेरेशन जब माइनस में जाएगा तो स्पीड क्या हो जाएगा, धीरे धीरे जाके जीरो हो जाएगा। अब ऐसा भी आ सकता है कि एक ग्राफ जो है मान लो ऐसा दिया हुआ है जहाँ पे जो है कुछ ऐसे से बढ़ रहा है। अब इसका जो है कंसेप्ट समझने का सबसे बढ़िया जो तरीका होता है वो होता है कि देखो जीरो सेकेंड से जो है वो स्टार्ट करता है, यानी कि जीरो सेकेंड पे वेलोसिटी भी कितना था तो जीरो था। तो अब जब जीरो वेलोसिटी था तो जीरो वेलोसिटी से स्टार्ट किया और शुरुआत में क्या किया, शुरुआत में जो है वो स्पीड बढ़ाया और यहाँ से यहाँ जो है वो गया, यानी कि वेलोसिटी उसका इंक्रीज हो रहा है टाइम के साथ। जैसे इस वाले ग्राफ में हो रहा था कि वेलोसिटी क्या हो रहा था, टाइम के साथ जो है वो यहाँ पे इंक्रीज कर रहा था। अब जैसे इंक्रीज किया, ब्रेक लगाया, ब्रेक के बाद क्या हुआ, ऐसा ही जो है वो गिर गया, यानी कि यहाँ पे गिरा। फिर जैसे गाड़ी स्लो हुआ, फिर क्या किया, फिर से उसने एक्सीलेटर पे पाँव दबाया और फिर से क्या हुआ कि यहाँ पे वेलोसिटी चेंज हो गया और वेलोसिटी जो है वो इंक्रीज कर गया। फिर से ब्रेक जो है वो दबाया और फिर से क्या हुआ, यहाँ पे स्पीड जो है वो फिर से कम होगा और फिर से जो है यहाँ पे एक्सीलेटर बढ़ाया, फिर से स्पीड जो है वो कम हो गया। अब जब भी ऐसा ग्राफ दिया रहेगा तो ऐसे ग्राफ में जो है आप एरिया कैसे निकालोगे, तो ऐसे ग्राफ में सबसे पहले जो आपको समझना पड़ेगा कहाँ से कहाँ तक आपको सबसे पहले देखना है। यानी कि अगर मान लो कि जैसे ये वाला जो एरिया है यहाँ पे आपको निकालना पड़ रहा है ये वाला एरिया टोटल, तो सबसे पहले जो है आप इतना निकालो, यानी कि ये वाला पोर्शन जो है आप सबसे पहले देखो, ये वाला पोर्शन, यानी कि यहाँ पे अगर ए है, ये बी है, ये सी है, तो इस वाले एरिया को जो है आप सबसे पहले देखो। अब इस वाले एरिया को जब आप देख लेते हो तो इसके बाद आपके पास क्या आता है, तो ये आता है कि आप इस वाले एरिया को जो है यहाँ पे देखो, ये वाला, यानी कि ये बी है, अगर ये डी या ई हो गया तो अब इस वाले एरिया को निकाल लो, इसको काउंट कर लो। उसके बाद से फिर सेम स्ट्रेटेजी अपनाओ, यहाँ से जो है परपेंडिकुलर डालो और इस वाले एरिया को निकाल लो, और उसके बाद से जो है फिर इस वाले एरिया को निकाल लो, और फिर उसके बाद से जो है इस वाले एरिया को निकाल लो। तो यहाँ से क्या आ जाएगा कि वो कितना डिस्टेंस तय किया ये पता चल जाएगा यहाँ से, और इससे जो है ये ईजिली जो है आप सॉल्व कर सकते हो अगर ऐसा ग्राफ दिया रहेगा तो। अगर ये चीज़ें समझ में नहीं आया होगा तो जो है मैं फिर से जो है एक बार इसको समझा दूंगा, और इसके बाद जो है कुछ क्वेश्चन बच जाते हैं, हम लोग क्वेश्चन करेंगे, और फिर से जो इस चैप्टर का सबसे महत्वपूर्ण पोर्शन है जहाँ पे हम तीन फार्मूले ड्राइव करेंगे, वो फार्मूले कैसे आते हैं उन फार्मूले को जो हम लोग अगले लेक्चर में देखेंगे। और उसके बाद से जो है वो फार्मूले तीन हैं, तीनों को ड्राइव करेंगे और फिर उन पर जो भी क्वेश्चन है उस क्वेश्चन को देखेंगे और फिर एक चीज़ बच जाएगा सर्कुलर मोशन, और उसके बाद से जो है हो जाएगा आपका चैप्टर समाप्त। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में।